Hello friends, welcome to this channel जिसका नाम है SS academy. तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हूं और आज का जो वीडियो है वह बहुत ही रोमांचकारी होने वाला है, क्योंकि आज का जो वीडियो है वह एक ऐसे विषय से संबंधित है जिसके बारे में आप लोगों ने कभी सुना नहीं होगा। तो आज का वीडियो बेहद ही रोचक होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं बिना देर किए आज के वीडियो को, और आप लोग इस जानकारी को जानने के लिए अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। तो जानिए कि आज का जो वीडियो है वह संबंधित है Aarogya Pacha की घटना। Aarogya Pacha की घटना से आज की वीडियो संबंधित है। अब आप लोगों के सामने ढेर सारे ऐसे प्रश्न आते होंगे कि आखिर Aarogya Pacha है क्या। तो आज के वीडियो में हम लोग शुरू से अंत तक इसी के बारे में चर्चा करेंगे और जानेंगे कि आखिर यह है क्या। तो आइए फ्रेंड्स, हम लोग शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो जैसा कि देखिए फ्रेंड्स, यह घटना है दिसंबर उन्नीस सौ सतासी की। यह घटना दिसंबर उन्नीस सौ सतासी की है, जब tropical botanical garden and research institute के कुछ वैज्ञानिक टीम के सदस्य अध्ययन करने के लिए केरल के पश्चिमी घाट में जैव विविधता पर अध्ययन करने गए। कहने का अर्थ है कि कुछ वैज्ञानिकों की टीम केरल के पश्चिमी घाट में जैव विविधता पर अध्ययन करने गए। तब उन लोगों ने अपने मार्गदर्शन के लिए वहां के कुछ आदिवासी, स्थानीय आदिवासियों को अपने साथ ले लिया ताकि उनका मार्गदर्शन हो सके और वह सही सही रास्ते पर जा सके। बहुत समय बीतने के बाद चूंकि सब लोग काम करते करते थक चुके थे, वैज्ञानिकों की टीम भी थक चुकी थी, लेकिन उन्होंने एक बात देखा कि जो आदिवासी जनजाति लोग थे वे लोग थक नहीं रहे थे और वे लोग जो थे वह बिल्कुल तरोताजा थे और बिना थके ही वे लोग काम कर रहे थे। इससे क्या हुआ कि तब जो वैज्ञानिक लोग थे उन लोगों ने ध्यान दिया तो उन्हें यह मालूम मालूम पड़ा कि उन्होंने देखा कि जब भी आदिवासी जनजाति के लोग थकते थे तो वे लोग एक फल खा लेते थे और जिससे उनके अंदर स्फूर्ति आ जाती थी। इससे यह बात सोचकर जो वैज्ञानिक टीम के सदस्य थे उन्होंने उन लोगों से यह बात पूछा कि क्या यह फल क्या है, तो उन लोगों ने कहा कि यह फल जो है सिर्फ हम लोगों के लिए है, बाहरी लोगों के लिए नहीं है।
इस जगह पर जो सदस्य लोग थे वे लोग अपना अध्ययन करके चले आए, लेकिन बाद में फिर वे लोग गए उसी जगह पे और जाके उस फल का खोज किया और वह फल था Aarogya Pacha का। Aarogya Pacha ही वह फल है जिसकी खोज उन वैज्ञानिकों ने की और यही वह फल है जिसे आदिवासी लोग खा के हमेशा स्फूर्ति में और तरोताजा रहते थे, थकते नहीं थे। तब वैज्ञानिकों की उस टीम ने इस Aarogya Pacha के फल से एक दवाई बनाने के प्रोसेस किया और उस दवाई का नाम था जीवानी। और इस दवा बनाने का अधिकार दिया गया आयुर्वेद फार्मेसी नामक कंपनी को, जिसके रजिस्ट्रेशन में दस लाख रुपए खर्च हुए। और इस दवा बनाने का मूल उद्देश्य यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा मानव कल्याण हो सके और जो लोग हैं वह लंबी आयु जी सके। तो इस तरह से इतने प्रोसेस के बाद इस जीवानी नामक दवा का खोज हो सका। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को यह जानकारी बहुत ही पसंद आया होगा। तो इस तरह की जानकारी और जानने के लिए मुझे कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलेंगे, नमस्कार।